मंच पे आसीन मेरे साथ भारती जिन्ता पार्टी के सम्मानिय अध्यक्ष अधर्णिय जेपी नड़ा साहिद भारत सरकार के यशर स्वी मंत्री और मेरे भाई धर्मेन प्रधान जी हमारे ग्रह राज्य से उपस्तित विने शहस्त्र बुद्दे जी हमारे मद्यपदेश के भारती जिन्ता पार्टी के अध्यक्ष बीडी शर्मा साहिब अनिल जैन जी राष्ट्र महमंत्री अरुन सिंग जी जै पांडा साहिब जफर इसलाम साहिब और मंचपरासीन सभी गण्मानिय सदसिगंद मैं धन्यवाद अर्पित करना चाहूंगा सरप्रथम आदर्निय नड़ा साहब को हमारे प्रधान मंत्री नरिंद मोदी जी को हमारे ग्रह मंत्री अमिट शाजी को कि उन्होंने मुझे अपने परिवार में आमंत्रित किया एक स्थान दिया मेरे जीवन में दो तारीख हैं बहुत महत्पून रही व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसे मोड आते हैं जो व्यक्ति के जीवन को बदल के रख लेते हैं और मेरे जीवन में वो दो दिवस पहला दिवस तीस सतंबर दुहजार एक जिस दिन मैंने अपने पूज पिताजी को खोया एक जीवन बदलने का दिवस था मेरे लिए और उसी के साथ करना करके एक निर्णे मैंने लिया है मेरे पूज पिताजी ने और जो पिछले 18-19 वर्षों में समय हमें मुझे मिला है प्राण पन के साथ और पूरी शद्धा के साथ प्रदेश की और देश की सेवा करने की कोशिश की है भारत या कॉंग्रिस पार्टी के द्वारा लेकिन मन व्यतीत है और मन दुखी भी है क्योंकि जो आज स्तिती उत्पन हुई है मैं ये कह सकता हूं विश्वास के साथ कि जनसेवा का लक्ष की पूर्ती आज उस संगठन के माध्यम से नहीं हो पा रही है और इसके अतिरिक्त वर्तमान में जो स्तिती कॉंग्रिस पार्टी में हैं वो कॉंग्रिस पार्टी आज नहीं रही जो पहली थी और तीन मुख्य बिंदू हैं विचारधारा जो एक नया नित्त को सही मान्यता न मिलना मैं मानता हूं कि इस वातवर्ण में जहां राश्ट्र स्तर पर ये स्तिती हो चुकी है वहीं मेरे ग्रह राज्ज में जो मेरा दिल का भाग है मेरा मद्यपदेश एक सपना हमने पिरोया था जब 2018 में सरकार बनी थी लेकिन 18 महीने में वे सपने पूरी तरह से बिखर गए चाहे हम किसानों की बात करें जहां कहा गया था कि 10 दिन में हम रिण माफ करेंगे 18 महीने बाद भी वो नहीं हो पाया है आज भी पिछले फसल का बोनस ना न मिल पाया ओला वरिष्टी की मुआवजा न मिल पाई और जो स्वता मैंने एक आंदोलन छेड़ा था सत्याग्रह का मंसौर के गोली कान के बाद आज भी हजारों किसान है मद्यपदेश में जिनके विरुद आज भी केस आज भी लगे हुए तो जहां आज किसान तरस्थ है नौजवान भी बेबस हो चुका है रोजगार के अफसर नहीं वचन पत्र में कहा गया था कि हर महीने प्रती महा एक अलावंस दिया जाएगा उसकी सूद नहीं और उसी के साथ जहां रोजगार के अफसर नहीं उत्पन हो पाए है वहाँ भष्टाचार के बड़े अफसर उत्पन हो चुके है आज एक ट्रांसफर उद्योग चल रहा है मद्यप्रदेश में रेट का माफिया चल रहा है मद्यप्रदेश में और जब ये स्तिती राश्ट्र स्तर पर अलग विड़मना राज्य स्तर पर अलग स्तिती और जब सत्य के पत पे कोई व्यक्ति चलता है मूलियों के आधार पर कोई व्यक्ति चलता है तो तब मैं मैंने निर्णे लिया कि आज अगर भारत माता और भारत को हमें प्रगती और विकास के रास्ते पे चलाना होगा तो आज मैं अपने आपको सौभागयश हाली समझता हूँ कि नड़ा जी ने प्रधान मंत्री जी ने और अमिच्शा जी ने मुझे वो मंच प्रदान किया जिसके आधार पर जनसेवा और राष्ट्र सेवा पर हम लोग आगे बढ़ पाएं देश के तिहास में शायद कोई ऐसा जनादेश किसी भी सरकार को न मिला हो जो एक बार नहीं लेकिन दो बार हमारे प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी को मिला है और उस जनादेश का एक सक्रिय शमतावान और पून रुप से समर्पित भाव के साथ कार्य करने की जो शमता उनकी है और आज देश का नाम जो विश्वस्तर पर उन्होंने बढ़ाया है योजनाओं की क्रियानवन की शमता जो उनमें है जो आज के नहीं लेकिन भविश्य की चुनौतियों को परखना और परखने के बाद उनकी सामना करने के लिए योजना बनाना यो जो शमता उनमें है मैं मानता हूँ कि भारत का भविश्य पूर्ण रूप से उनके हातों में सुरक्षित है मैं आज नड़ा जी को मैं धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ कि आज यह मंच उन्होंने मुझे प्रदान किया और मैं उत्सुक हूँ नड़ा जी के साथ साथ हमारे राष्ट्र अध्यक्ष के रूप में हमारे प्रदान मंत्री जी नरेंद मोदी जी के दिखाएवे रास्ते पर हमारे ग्रह मंत्री अमिच शाजी पूर्व अध्यक्ष के दिखाएवे रास्ते पर और हजारों सेंक्डों करोडों भारती जंता पार्टी के कारिकरताओं के साथ मिलकर जनसेवा और देश के विकास में योगदान का अफसर मुझे मिलेगा इसके लिए मैं कृतग्य हूँ इन सभी महानुभवों का बहुत बहुत धन्यवाद अधाज के दिन बस इतना ही